Bihar की बेटी मनीषा रानी हंसते हंसते ओटीटी टू के ग्रैंड फिनाले में पहुंच गई हैं। मनीषा के साथ अभिषेक मल्हान, एल्विश यादव, पूजा भट्ट और बेबिका धुर्वे सीजन के टॉप फाइव में पहुंच चुके हैं। आज बिग बॉस का फिनाले होना है, जिसके लिए सभी दर्शक अपने अपने फेवरेट कंटेस्टेंट को जिताने के लिए ताबड़तोड़ वोट कर रहे हैं। इस बार के बिग बॉस ओटीटी टू की चर्चा लोगों के बीच खूब ज्यादा हो रही है। Bigg Boss O T T digital reality show है जो ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होता है। इसमें सारी चीजें टीवी शो बिग बॉस की तरह ही दिखाई देती हैं। इस बार के शो को सत्रह जून की रात को प्रीमियर किया गया, जिसके बाद बिग बॉस के घर में तेरह कंटेस्टेंट को बंद कर दिया गया था। लेकिन शो के शुरुआत में ही जैसे पुनीत नाम के कंटेस्टेंट को एक दिन में ही बाहर कर दिया गया, इसके बाद ही बिग बॉस और उसके होस्ट Salman Khan को खूब ज्यादा ट्रोल भी किया जा रहा था। लेकिन पुनीत के जाने के बाद ही एक कंटेस्टेंट का नाम लोगों को खूब ज्यादा पसंद आने लगा। वो थी bihar के रहने वाली मनीषा रानी। क्योंकि जहां पुनीत को घर से बाहर सारे घर वालों ने एक ही चाल में उसके खिलाफ वोट किया था, तो वहीं सबसे अलग जाकर मनीषा रानी जिस तरह पुनीत के सपोर्ट में उतरी थी, इसकी वजह से दर्शकों के मन में शो के शुरुआत में ही मनीषा ने घर बना लिया। वहीं मनीषा ने शो के प्रीमियर के टाइम सलमान से जो बातें कही, उसका भी वीडियो सोशल मीडिया पर खूब viral हुआ था और लोगों को खूब ज़्यादा पसंद भी आया था। वहीं अभिषेक मल्हान और मनीषा रानी की दोस्ती की चर्चा भी हर तरफ है। दोनों को लेकर फैंस ने अभीषा हैशटैग भी बना दिया था। सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा क्रेज अभिषेक और एल्विश के लिए देखने को मिल रहा है। इन दोनों के साथ साथ bihar की बेटी मनीषा रानी की भी चर्चा जो है वो जोरों शोरों पर है। Bihar समेत अलग अलग जगहों से लोग मनीषा के सपोर्ट में उतरे हुए हैं और लोगों से वोट करने की अपील कर रहे हैं। तो आज आइए बताते हैं आपको कि आखिर ये bihar की बेटी मनीषा रानी है कौन, जिसने सबके दिलों पर जगह बना ली है। मनीषा रानी का जन्म bihar के मुंगेर जिले के शादीपुर में पाँच सितंबर उन्नीस सौ संतानवे में हुआ। उनके पिता का नाम मनोज कुमार चंडी है, जो ट्रांसपोर्ट कुरियर ऑपरेटर हैं। मनीषा की एक बहन और दो भाई हैं। Bihar के मुंगेर में जन्मी मनीषा रानी एक डांसर और सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। वो डांस इंडिया डांस और the Kapil Sharma show में भी नजर आ चुकी हैं, देखा होगा आपने। मनीषा को पहचान टिकटॉक वीडियोस बनाकर मिली थी शुरुआती दिनों में। टिकटॉक बैन होने के बाद उन्होंने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर भोजपुरी भाषा में फनी वीडियो बनाकर खूब सुर्खियां बटोरी थी उन्होंने। इंस्टाग्राम पर मनीषा को अड़तालीस लाख लोग फॉलो करते हैं। Manisha Rani Bigg Boss O T T two में बतौर कंटेस्टेंट घर में है और अपने मजाकिया अंदाज से देश की जनता का दिल जीत रही हैं। मनीषा रानी आज जिस मुकाम पर हैं उसके पीछे काफी संघर्ष छुपा हुआ है उनका। जब मनीषा पांचवी क्लास में पढ़ाई कर रही थी तब पारिवारिक कारणों से उनकी मम्मी घर छोड़कर चली गई थी, जिसके बाद पिता के साथ रहकर ही सभी बच्चे बड़े हुए।
मनीषा ने पढ़ाई करने के बाद जब मनीषा को लगा कि वो मुंगेर में रहकर कुछ नहीं कर सकती थी, जिसके बाद वो बिना बताए घर छोड़कर भाग गई, कोलकाता चली गई थी, जहां पैसे कमाने के लिए उन्हें कभी रेस्टोरेंट में वेटर की जॉब करनी पड़ी तो कभी बच्चों को डांस सिखाया उन्होंने। बाद में मनीषा ने जुम्मा क्लास में बच्चों को डांस सिखाना शुरू किया और जब समय मिलता तो खुद भी डांस की प्रैक्टिस करने लगती। दो हज़ार पंद्रह में Manisha Rani dance reality show Dance India Dance में सेलेक्ट भी हो गई और पीबी राउंड तक भी पहुंच गई थी। इस शो के एक एपिसोड में जज पुनीत पाठक को मनीषा रानी ने माला भी पहनाया था और मजाकिया अंदाज में उनके साथ भी फ्लर्ट करने लगी थी। इसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर खूब viral हुआ था। इसके बाद मनीषा को the Kapil Sharma show के एक एपिसोड में भी मिला था उनको मौका जाने का। उस शो में कार्तिक आर्यन और सारा खान आए थे, तब भी मनीषा कार्तिक आर्यन के साथ भोजपुरी अंदाज में फ्लर्ट करती नजर आई थी। बहुत viral भी हुआ था वीडियो, आपने देखा होगा। वहीं दो हज़ार उन्नीस के बाद उन्हें एन टी वी के एक सीरियल गुड़िया रानी सभी पर भारी में काम करने का मौका भी मिला था, लेकिन कोरोना आने की वजह से पूरे देश में लॉकडाउन लग गया और शूटिंग कैंसिल हो गई, जिसके बाद दो हज़ार तेईस में मनीषा को बिग बॉस ओटीटी टू में कंटेस्टेंट के तौर पर घर लाया गया और अपने बिहारी अंदाज में वो घर में रहकर काफ़ी अच्छा गेम खेल रही हैं और इसी साल उन्हें दुबई में आयोजित आईफा अवार्ड्स में भी जाने का मौका मिला। फिलहाल आज बिग बॉस टू का फिनाले है। अब देखना ये है कि इन पांचों कंटेस्टेंट्स में कौन जीत दर्ज करता है और bihar की बेटी मनीषा रानी किस तरीके से पूरे देश में अपना झंडा लहराती हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। bihar jharkhand से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहें TV nine Bihar Jharkhand. शुक्रिया।